हेलो फ्रेंड्स, pregnancy के दौरान महिला के शरीर में कई तरह के बदलाव होते हैं। उसके स्तन भी खुद को गर्भ में पल रहे बच्चे के भरण पोषण के लिए नौ महीने पहले से तैयार करने लगता है। तो आज की वीडियो में हम जानेंगे कि pregnancy के दौरान महिलाओं में बहुत सारे चेंजेस आते हैं, तो ऐसे ही बदलाव महिला के ब्रेस्ट में भी देखने को मिलता है, जैसे कि स्तनों में भारीपन आ जाना, निप्पल का रंग डार्क हो जाना, ब्रेस्ट में दर्द महसूस होना। तो स्तनों से जुड़ी हुई जितनी भी परेशानी आपको होती है तो वो आपके बेबी के लिए दूध का उत्पादन करने वाली ग्रंथियाँ होती है। इसके अलावा महिला के शरीर बेबी को स्तनपान कराने के लिए तैयार कर रहा होता है। ये तो आप जानते होंगे कि माँ का दूध बच्चे के लिए सर्वोत्तम आहार होता है, इसीलिए pregnancy के दौरान ही ब्रेस्ट में दूध का उत्पादन होना शुरू हो जाता है। फ्रेंड्स, कई महिलाओं को pregnancy के चौथे महीने से सफ़ेद गाढ़ा पानी निकलने सा महसूस हो सकता है। ऐसे में घबराने वाली कोई बात नहीं होती है, क्योंकि pregnancy के दौरान ये होना नॉर्मल है। नहीं कि हर महिला को चौथे महीने में गाढ़ा पानी सा निकले, हर किसी के बॉडी के हार्मोनल चेंजेस पे डिपेंड करता है। तो फ्रेंड्स, चलिए जान लेते हैं कि डिलीवरी से पहले आपके स्तनों में दूध कब आता है। तो तीसरे महीने के बाद से आप अपने स्तनों में हल्का फुल्का दूध निकलना महसूस कर सकते हैं और तीन महीने तक आपके स्तनों में कुछ ना कुछ बदलाव होते रहते हैं। इसके अलावा कुछ महिलाओं को सातवें महीने में, तो कुछ महिलाओं को आठवें महीने में, तो कुछ महिलाओं को नौवें महीने में स्तनों में दूध सा महसूस हो सकता है। इसका मतलब है कि आपके स्तनों से हल्का गाढ़ा वाइट डिस्चार्ज हो सकता है। तो इससे आपको घबराना नहीं है, ये अच्छी बात है। अगर आपको pregnancy के दौरान नौवें महीने तक भी अपने स्तनों में दूध महसूस नहीं हो रहा है तो आप घबराएं ना, क्योंकि बहुत सारी महिलाओं को डिलीवरी के बाद दूध आना स्टार्ट हो जाता है, यानी कि आपकी ग्रंथियां काम कर रही होती है, बस वो निप्पल से बाहर नहीं आ पाती है। लेकिन जैसे ही आपका बेबी हो जाता है और वो आपके निप्पल को मुंह लगाता है, आपकी सारी ग्रंथियां खुल जाती है और आपका बेबी दूध पीने लग जाता है। कई महिलाओं के साथ ऐसा होता है कि उन्हें दूध कम आता है या कुछ महिलाओं के साथ ऐसा होता है कि दूध आता ही नहीं है। तो ऐसे में आप डॉक्टर की सलाह लेते हैं, उससे भी काम ना बने तो एक ही तरीका है कि आप अपने बच्चे को फार्मूला दूध दे दें। फ्रेंड्स, बच्चे के विकास के लिए माँ का दूध सर्वोत्तम होता है, इसीलिए आपको अपने खान पान का अच्छे से ध्यान रखना चाहिए, जिससे कि आपके दूध के माध्यम से आपके बच्चे को पौष्टिक आहार मिल सके। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो लाइक करें, शेयर करें। ऐसी वीडियोस के साथ मैं फिर मिलूंगी, तब तक के लिए बाय।